नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस gharelu khabar चैनल में। दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो में बताऊंगी कि यदि आपने कार्तिक स्नान नहीं किया तो यह कथा जो मैं अभी बताने वाली हूँ अवश्य सुने। कार्तिक मास, पूरे कार्तिक मास के स्नान के बराबर लाभ होगा। कार्तिक की कथा कार्तिक मास में व्रत के समय कही और सुनी जाती है। यह महीना धार्मिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें बहुत से बड़े व्रत और त्यौहार जैसे करवा चौथ, दिवाली, तुलसी विवाह आदि आते हैं। कार्तिक की कथा सुनने से व्रत का पूरा लाभ प्राप्त होता है। तो आइए चलते हैं कार्तिक की कथा क्या है वो मैं बोलूँगी। इससे पहले दोस्तों, अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। एक बार सास ने बहू से कहा कि मैं कार्तिक स्नान करना चाहती हूँ। बहू बोली, ज़रूर करो, मैं भी आपके साथ कार्तिक स्नान कर लेती हूँ। सास बोली, बहू तुम्हारी तो अभी बहुत उम्र पड़ी है, तुम बाद में कर लेना। यह कहकर सास गंगा स्नान के लिए चली गई। पीछे बहू ने कुम्हार के यहाँ से मिट्टी के छोटे कुंडे मंगाकर रख लिए। बहू रोज़ सुबह जल्दी उठकर नहाने के लिए कुंडा लेती और बोलती, मन चंगा तो कुंडे में ही गंगा। सास नहाए उंडे बैठ, मैं नहाऊं कुंडे बैठ। बहू की यह कहने पर कुंडे में गंगा जी आ जाते और बहू नहा लेती। एक दिन नहाते वक्त सास ने सोने की नथ गंगा में बह गई। जब बहू ने नहाने के लिए कहा, मन चंगा तो कुंडे में ही गंगा, तो गंगा जी के साथ ही नथ भी कुंडे में आ गई। बहू ने सास की नथ को पहचान लिया। कार्तिक मास पूरा हुआ तो सास घर आ गई। बहू ने वही नथ पहनकर सास का स्वागत किया। सास ने कहा, बहू यह तो मेरी नथ है, गंगा जी में गिर गई थी, तुम्हें कैसे मिली? बहू ने सास को कुंडों में गंगा जी आने और साथ में नथ आने की बात बताई। सास ने बहू से कहा कि मुझे ब्राह्मण भोजन करवाना है। बहू बोली, मुझे भी करवाना है, मैंने भी कार्तिक स्नान किए हैं, व्रत उपवास भी किए हैं, पीपल पतवारी तुलसी को सींचा है, दीपक जलाया है, घर में ही भगवान की परिक्रमा लगाई है, मेरी परिक्रमा यही स्वीकार करने की प्रभु से प्रार्थना की है। सास को विश्वास नहीं हुआ, बोली, तूने कार्तिक स्नान नहीं किए? बहू सास को अंदर ले गई और कुंडे दिखाए। वे कुंडे सोने के हो गए थे। अब सास को विश्वास हो गया और खुशी खुशी दोनों ने व्रत का उद्यापन किया, ब्राह्मण भोजन करवाया, दक्षिणा देकर उन्हें विदा किया। यह कथा जो मैंने आपको बताया, कहने वाले, सुनने वाले और जो हुंकारी भरते हैं उन सभी का कल्याण होता है, सभी को इसका फल मिलता है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।